मुभी के सुरुवात होती है वेस्ट वर्जिनिया के एक सेंटोरियम से वक्त है 1974 का यह सेंटोरियम डिफॉर्म लगों के लिए बनाया गया है जो भी डिफॉर्म लोग यहां रहते हैं वो बर्थ डिफेक्ट वजा से डिफॉर्म हुए थे उसी वग डॉक्तर ब्रेंडन आत तब डॉक्तर ब्रेंडन डॉक्तर एंड को цел में लेकर जाते हैं वह तीन ब्रथ को और नहीं बलकि फिंगर जोट इसके बारे में बताता है यह तीनों अभी बच्चे थे लेकिन बहुत खतरनाक थे वह कितने खतरमाग थे इस चीज का आंजा सकता है उनमें से एक अपनी दो उंगलियों को खुद ही खा चुका था और इसलिए उसका नाम थ्री फिंगर पड़ा एक ने अपनी एक आँख निकाल कर खा ली थी और इसलिए उसे वन आई कहा जाता है और इन लोगों में तीसरा जोकी अपने दातों को दिवारों से रगड़ता रहता था और इसलिए वह सौथ उत था उसने बहुत सारे पेसेंट को काट कर बुरी तरह से जखनी कर दिया था इन बातों को सुनकर डॉक्टर एन कहती हैं कि ये तीनों इतने सारे दर्द को कैसे सह लेते हैं तब डॉक्टर ब्रेंडन बताते हैं कि इन लोगों को तकलिफ महसूस नहीं होती है इसके बाद वो लोग आगे बढ़ते हैं वहीं दूसरी और जिस प्रेसेंड ने डॉक्टर एन के बालों से पीन निकाला था वह अब लोग अप को खुलने लग जाता है लेकिन वह ऐसा नहीं कर पाता है क्योंकि वह ज़्यादा होस्याब नहीं होता है यह करते हुए वो तीनों भाई उसे देख लेते हैं जिसे देखकर वो तीनों उससे पीन मांते हैं जिस पर वह सक्त इन तीनों की तरफ वा पीन ठेक देता है उन तीनों भाईों में सबसे टेज ठीरी फिंगर उस लॉक अप को खोल लेता है चुटके से ये तीनों भाई बाहर आ जाते हैं और सेक्योरिटी गार्ड को मार देते हैं तब ये लोग कंट्रोल रूम में जाकर सारे सिल्स को खोल देते हैं इसके बाद से वाजगा पुरी तरह से पगल खाने की तरह बन जाता है वो तीनों लोग डॉक्टर एन को पकड़ लेते हैं और उसे एलेक्ट्रिक सॉक देते हैं ये लोग डॉक्टर एन को तब तक सॉक्स देते हैं जब तक उसका दिमाग पूरी तरह से पक नहीं जाता इसके बाद वो लोग डॉक्टर ब्रेंडन को भी पकड़ लेते हैं ये लोग डॉक्टर ब्रेंडन को बहुत बुरी मौत मार देते हैं इसके बाद हमें 29 साल बाद का सेन दिखाया जाता है जहां हमें 9 इस्टुरेंट्स देखने को मिलते हैं जो कि सुनों में मस्ती कर रहे थे, उन्हें रात होने से पहले अपने थीकाने पर लोटना था, लेकिन वह रास्ता बहुल जाते हैं, उन सबसे माफि माणने के लिए विनसën अकेला ही जेनरेटर ढूनने चला जाता हैं, विनसन को जेनरेटर मिल जाता है, वह जेनरेटर को ओ हो जाते हैं जहां उन्हें से डीविडी मिलती है डैनियल में प्रोजक्टर में डालकर लेकरता है कि उसendर और बहुत तरह कि अर्कित Ju अगले दिन सूबर हो चुकी होती है लेकिन तुखान अब तक नहीं थमा था वाहां Vincent missing था इसलिए जैना विंसिन के बारे मैं सब लोगों से सवाल करती है लेकिन किसी ने भी उसको नहीं देखा था इसके साथ साथ उनलोगों का सारा समान भी गैब हो चुका था लेकिन वो लोग सोचते हैं कि साइद विंसिन इस बार भी कोई मजा कर रहा है सारे लोग विंसिन को ढूनना शुरू कर देते हैं उन में से चार स्ट्रेंट्स बेस्मेंट की तरफ जाते हैं वहाँ उन्हें एक अजीब तरह का केज मिलता है जहां बहुत तरह के खतरनाक हतियार रखे होते हैं जब वह आगे बढ़ते हैं तब उन्हें सारे सेल्स मिल जाते हैं जहां इन तीनों इलिगल बरदर्स को रखा गया था कुछ दूर आगे बढ़ने के बाद वो देखते हैं कि वहाँ बहुत सारा खून लगा हुआ है जिसे देखकर वो लोग डर जाते हैं बेस्मेंट काफी बड़ा होता है इसलिए वो लोग अलग-अलग हो जाते हैं और विंसिंग को ढूनने लगते हैं अलग होने के बाद जैना किचन में जाती है जहां वा देखती ही कि सोतूत बोर्टर के टुकड़े कर रहा है तभी थ्री फिंगर वहाँ आकर सोतूत को वहाँ से ले जाता है यह सब देखकर जैना भी वहाँ से जल्दी से भाग जाती है वह उन लोगों के पास आकर सब कुछ बताती है तभी बॉटर के जैकेट में कुछ उनके सामने आकर गिरता है कैनिया उसे चेक करने के लिए जाती है जैसे ही वह उस जैकेट को खोल कर देखती है तो वहाँ बॉटर का कटा हुआ सर होता है ये तीनों उसका सर देखकर काफी डरे हुए होते हैं तभी ये तीनों भाई केलियर के गले में थार डाल कर उसे उपर खिच लेते हैं तब कायल जल्दी से आकर उसे पकड़ लेता है वह उसे बचाना चाहता है लेकिन उसके खून से वह पूरी तरह नहा जाता है इतनी कोशिस करने के बाद भी वह कायल को नहीं बचा पाता है उसका सर धर से अलग होकर गिर जाता है यह देखकर वो लोग वहाँ से भागने की कोशिस करते हैं लेकिन उनकी स्नो मोटर्स चल नहीं रही थी क्योंकि इन तीनों भायों ने सुनों मोटर्ट की स्पार्ट प्लक निकाल दे थी यह सब होता देखिन लोगों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए उनी में से एक लड़की जिसका नाम लॉरेन होता है वह स्केट शेंपियन थी वह डिसाइट करते ही कि इसकेटिंग करते हुए वह मदद मागने के लिए आगे जाएगी तब वह मदद लाने के लिए वहां से चली जाती है बाकि सब के पास गरम कपड़े नहीं थे गरम कपड़े नहीं होने के कारण ये लोग आगे नहीं जा पाते हैं तब ये लोग इंचार्ज ओफिस में खुद को लॉक करने का प्लान बनाते हैं तब ये लोग जल्दी से भाग कर ओफिस में जाते हैं और खुद को अंदर से लॉक कर लेते हैं अपनी सेफ्टी के लिए इन लोगों के पास कुछ नहीं था बेस्मेंट में इन लोगों ने बहुत सारे हथियार देखे थे इसलिए कुछ लोग उन हथियार को लाने के लिए नीचे जाते हैं वहाँ पर थ्री फिंगर इन लोगों के पिछे पड़ जाता है तब ये तीनों जल्दी से जाकर एक केज में छुप जाते हैं जब थ्री फिंगर वहाँ से चला जाता है तब ये लोग बाहर निकलते हैं और वहाँ से बहुत सारे हथियार ले जाते हैं दूसरे तरफ वन आई ओफिस के दरवाजे में छेट करके केनिया को पकड़ लेता है वहीं पर एक दूसरी लड़की सोतूत के हाथ में ब्लेड मारती है तब सोतूत उसे छोड़ देता है इधर ये तीनों ब्रेस्मेंड में से भाग रहे होते हैं सबसे पिछे डैनियल होता है तब सोतूत डैनियल को पकड़ लेता है और उसे किचन की तरफ ले जाता है और वहाँ ले जाकर उसे बान देता है जब ये लोग आफिस पहुँचते हैं तब देखते हैं कि डैनियल उनके पिछे नहीं है इधर ये तीनों भाई डैनियल को जिन्दा ही काट रहे होते हैं जिसके चीखे सब लोग सुन सकते थे इन लोगों के ओफिस में बहुत बहास होती है और लास्ट में ये सब लोग उसे बचाने के लिए चले जाते हैं तब काईल देखता है कि ये तीनों भाई उसके मसल्स को काट कर उसे तेल में फ्राइ करके खा रहे थे यह देखकर वोग सोचते हैं कि वो डैनियल को नहीं बचा सकते हैं तब वो लोग डिसाइट करते हैं इन तीनों ब्रदर्स को वो लोग ट्रैप में फसाएंगे ये सोचते हुए ये लोग उन पर अटेक कर देते हैं और उन्हें एक सेल में बंद कर देते हैं तब काईल उन्हें जलाकर मारने कर फैसला करता है लेकिन केनिया उसे ऐसा करने से रोग देती है Kenya Kyle से request करती हिकवा इन्हें नहीं जलाए तब Kyle इस jail के किनारे पहरा देने के लिए रुख जाता है और ये सारे लोग जाकर सोजाते हैं इन लोगों को उसी cell में लॉक किया गया था जहां ये लोग 29 साल पहले लॉक थे उन लोगों के लिए सबसे अच्छी बात यहा थी जिस पेंसे इन लोगों ने उस लोग को खोला था वह पिन अभी भी वही पड़ी थी तब तरी फिंगर अपनी स्मार्टनेस दिखा कर लोग को खोल देता है और बाहर आते हैं ये लोग Kyle को पकड़ लेते हैं जब Kenya Kyle को चिक करने के लिए जाती है तब खुद बाखुद जनरेटर बंद हो जाता है और हर तरफ हंदेरा चा जाता है और वहाँ पर आकर वह देखती है कि ना तो वहाँ पर Kyle है और ना ही वो तीनों सेल के अंदर है वह वापस आकर सबको बताती है कि वो तीनों सेल से बाहर आ चुके है उसे वक्त कोई दर्वाजे पर आ जाता है जिसका फेस कभर होता है वो लोग समझते हैं कि सायद ये थ्रीफिंगर है जिसे वो लोग बड़ी बेहरमी से मार देते हैं वो लोग उस सक्स को इतना मारते हैं कि वो जान से मर जाता है उसे मारने के बाद ये लोग उसका फेस देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो थ्रीफिंगर नहीं बलकि काईल था जिसके जुबान कटी हुई थी उसे देखकर वो लोग वहां से भागने की कुसिस करते हैं लेकिन ये तीनों भाई उनके पीछे पढ़ जाते हैं भागते भागते ये लोग उनके रूम्स तक पहुँच जाते हैं जहां पर इन लोगों का समान भी रखा हुआ था वो लोग अपने गर्म कपड पेहंदर खिटकी से बाहर आने का डिसिजन लेते हैं लेकिन वह एक सेनेटोरियम था और इसलिए सारे विंडोस सेल्ड थे और वही पर उन्हें एक टूटी भी खिटकी मिलती हैं लेकिन उस खिटकी के पीछे बहुत सारी बर्फ जमी हुई थी सारा उस बर्फ को हटाने लगती हैं लेकिन उसी वक्त वो तीनों भाई भी वहां पहुँच जाते हैं थ्री फिंगर दर्वाजा तोड़ने की बहुत कोसिस करता है स्री फिंगर के बाद अब सोतूत उस दर्वाजा को तोड़ने की कोसिस करता है इतनी ही देर में सारा बर्फ से एक रास्ता बनाने में कामियाब हो जाती है और वो लोग वहां से बाहर निकल जाते हैं लेकिन जैना बाहर नहीं निकल पाती है और वो वहीं फस जाती है सोतू ड्रिल लेकर उसे मार देता है बागी तीनों जान बचा कर वहां से भागते हैं लेकिन वो तीनों भाई भी इन लोगों के पीछे आते हैं सोतू तुत ब्रिजिट को पकड़ लेता है जिस पर चाकू सिब वो उसके हाथ पर हमला करती है तब वो उसे छोड़ देता है दूसरी तरफ हमें लौरन दिखाई जाती है जो बर्फ जमने के वज़ा से मर चुकी होती है यहाँ सैड मॉमेंट यह है कि रोड उसके सामने होती है लेकिन तूफान के वज़ा से उसे नजर नहीं आया और वो हमत हार कर वहीं बैठी रह गई अब सिर्फ केनिया और सारा ही बचे होते है और केनिया अपनी जान बचा कर भाग रही होती है वन आय उसके पिछे पड़ा हुआ होता है अभी वो केनिया को पकड़ नहीं वाला होता है इस सारा उसे मार कर नीचे गिरा देती है और वो लोग अपनी सुनो मोटर लेकर वहां से चले जाते है वो लोग दोनों बहुत खुस होते हैं क्योंकि उन लोगों ने ये अपने प्लान के एकारणी किया होता है वो लोग इतने खुस होते हैं कि वहां पर लगीवी वायर उन्हें अजर नहीं आती और उन दोनों का सर धड़ से अलध हो जाता है तब थ्री फिंगर वहां आता है उनके सर उठाकर वहाँ से ले जाता है और उनकी बोड़ी वहीं पर पड़ी रहती है और यहीं पर यह मोजी खत्म हो जाती है